हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं integrated nutrient management. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले समझते हैं पीवाईक्यूज़। आखिरकार UPSC में या फिर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है उसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं। अब डायरेक्टली ये बहुत ज़्यादा फेवरेट टॉपिक है UPSC का, जो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में और आईएफएस में डायरेक्टली बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और ख़ासकर UPPSC में भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन कैसे आता है, आईपीएम एंड आईएनएम, ठीक है, इस पर कमेंट करिए या फिर इसके बारे में शॉर्ट नोट लिखिए, ठीक है, पूरा डिटेल में पूछा जाता है। या फिर इसका नीड, इसकी नीड क्या है, एडवांटेजेस क्या हैं, और आईएनएम का जो कॉन्सेप्ट है फार्मर्स के लेवल पे क्या है, इसका क्या स्टेटस है, इस टाइप से पूछा जाता है और हमें क्यों अडॉप्ट करना चाहिए। फिर ये क्या है, notes on integrated nutrient management दो हज़ार ग्यारह, बारह, चौदह, पंद्रह, सत्रह, बीस, इस टाइप से मतलब क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रिपीट किए हैं, ठीक है। ये पैटर्न जो रहा है, बाकी जो है इस टाइप के कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, what is nutrients. पहले तो न्यूट्रिएंट तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, फिर भी हम एक बार समझ लेते हैं। न्यूट्रिएंट एक ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं, ठीक है, न्यूट्रिएंट ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, उसकी ग्रोथ के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए, और डायरेक्टली वो रोल प्ले करते हैं मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में, ठीक है। और न्यूट्रिएंट्स जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो रिप्लेस नहीं किए जा सकते किसी अदर न्यूट्रिएंट से। मतलब अगर नाइट्रोजन का रोल जो है वो कार्बन रोल प्ले नहीं कर सकता, या फिर सल्फर उसका उसकी जगह रिप्लेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो न्यूट्रिएंट मतलब यही होते हैं। और प्लांट न्यूट्रिशन मतलब absorption of nutrients by the plants for the growth and development is known as plant nutrition. तो हम लोगों ने ये सारी चीज़ें पढ़ी थी पिछले लेक्चर्स में और फिर मैंने रिपीट कर दिया। तो बेसिकली आईएनएम का कॉन्सेप्ट आया क्यों, हमें क्यों ज़रूरत पड़ी आईएनएम, हमें ये समझने की ज़रूरत है। एक्चुअली होता क्या है ना कि फर्टिलाइज़र्स, हम लोग ना फर्टिलाइज़र्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जा चुके हैं, ठीक है, फर्टिलाइज़र्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आज भी कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है ना कि जो फर्टिलिटी है सॉइल की, प्रोडक्टिविटी, ये क्या हो रही है, डाउन हो रही है। फर्टिलिटी और प्रोडक्टिविटी दोनों क्या है, आपको अभी लग रहा होगा सिमिलर है, बट सिमिलर नहीं है। नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको पढ़ेंगे। एक्चुअली ये सारी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, वो सारे टॉपिक्स समझने के लिए, ठीक है। तो फर्टिलिटी रिड्यूस होती है, मतलब जो ऐसी कैपेसिटी सॉइल की जो न्यूट्रिएंट सप्लाई करती है वो डाउन हो जाती है फर्टिलाइज़र ओवरडोज देने की वजह से, ओवरडोज होने की वजह से। तो सीन ऐसा है। तो सॉइल हेल्थ भी डिटेरियोरेट हो रही, ख़राब हो रही है। तो हमें एक ऐसा कॉन्सेप्ट की ज़रूरत थी, ऐसी चीज़ की ज़रूरत थी जो फर्टिलिटी भी इन्हांस करे, सॉइल हेल्थ को भी इम्प्रूव करे, जो सॉइल स्ट्रक्चर है, सॉइल फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उसको भी इम्प्रूव करे। तो ओवरऑल हमें एक ऐसा आइटम चाहिए जो बेनिफिशियल हो हमारे लिए और प्रोडक्टिविटी हाई कर दे, ठीक है। और सॉइल सैलाइन न रहे, क्योंकि ओवर यूज़ करने से क्या होता है, सैलिनिटी भी आती है सॉइल में, ठीक है, एसिडिटी भी आ जाती है। अगर एसिडिक फर्टिलाइज़र यूज़ करें तो एसिडिटी हो जाएगी, बेसिक यूज़ करेंगे तो बेस सैलिनिटी ज़्यादा आएगी। तो I N M का कॉन्सेप्ट ऐसे आया कि हम केमिकल फर्टिलाइज़र को अप्लाई कर दें थोड़े बहुत अमाउंट में, फिर फार्म वेस्ट जो आ, आ जाता है, ठीक है, ऑर्गेनिक मैन्योर वगैरह जो F Y M vermi compost वो अप्लाई कर दें, म्यूनिसिपल कंपोस्ट ये अप्लाई कर सकते हैं, लेग्यूम क्रॉप्स अप्लाई कर सकते हैं, ढैंचा वगैरह जो भी है वो अप्लाई कर दें, ठीक है। फिर क्रॉप रेसिड्यू जैसे पराली पंजाब वगैरह में जला दी जाती है, तो जलाने के बजाय हम उसको डिकम्पोज करा दें। दिल्ली सरकार ने क्या किया था कि बायो डिकम्पोज़र से जो पराली है उसको डिकम्पोज करने के लिए अप्लाई करवाया था, जिससे क्या होता है, जलाने की ज़रूरत नहीं है, वो अप्लाई करने से उस केमिकल को अप्लाई करने पे ना वो अपने आप डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है। फिर बायो फर्टिलाइज़र अप्लाई कर दें और ग्रीन या फिर ग्रीन मैन्योरिंग कर लें, तो हमें इससे क्या होगा फ़ायदा, अभी फ़ायदा हम पढ़ने ही वाले हैं। तो कॉन्सेप्ट हमारा यही है कि integrated nutrient management क्या है। ये जो टॉपिक मैंने दिए हैं आप आराम से पढ़िएगा, ठीक है, ये आपके लिए दिए हैं, मुझे बस ये है कि कॉन्सेप्ट आपको समझाऊं। I N M का मतलब क्या है, बेसिकली हम एक बार डेफिनेशन के लेवल पे समझ लेते हैं। Integrated nutrient management refers to the maintenance of soil fertility and plant nutrient supply at an optimal level for sustaining the desired productivity through optimization of benefits from all possible sources of organic, inorganic, biological components in an integrated manner. मतलब क्या है कि हमारा बर्डन केमिकल फर्टिलाइज़र की वजह से बहुत हो जाता है, ठीक है। अगर इकोनॉमिक टर्म में देखें तो फर्टिलाइज़र इंपोर्ट किए जाते हैं, इंपोर्ट करने से करंट अकाउंट डेफिसिट होती है, ठीक है, वो बढ़ जाती है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे या गवर्नमेंट के लेवल पे तो ऐसा सीन है, लेकिन फार्मर लेवल पे क्या है ना कि उसको परचेस करने पे कॉस्ट कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा आ जाती है, जो इनपुट कॉस्ट है तो वो कम हो जाता है ऐसा यहाँ से। फिर फार्म वेस्ट है उसका भी यूटिलाइजेशन हो जा रहा है, ऑर्गेनिक मैन्योर पड़े हैं उसका भी यूटिलाइजेशन हो रहा है, ग्रीन मैन्योरिंग कर ले रहे हैं, बायो फर्टिलाइज़र अप्लाई कर दे रहे हैं, तो ओवरऑल कॉस्ट वैसी जो है ना कम हो जा रही है इनपुट कॉस्ट क्रॉप कल्टीवेशन में। तो integrated nutrient management एक ऐसा प्रोसेस है, ये ऐसा मैनेजमेंट सिस्टम है जिसमें कि सॉइल फर्टिलिटी को ना इम्प्रूव किया जाता है, प्लांट न्यूट्रिएंट्स ऑप्टिमल लेवल पे सप्लाई होता है, ठीक है, और जो डिज़ायर्ड प्रोडक्टिविटी है वो हमें मिलती है। मीन्स जो ऑप्टिमाइजेशन होता है हर चीज़ का, इसमें से हम क्या-क्या कंपोनेंट कौन-कौन से हैं इसमें से, मिनरल फर्टिलाइज़र, ऑर्गेनिक सोर्सेज और बायोलॉजिकल सोर्सेज, जिसमें से माइक्रोबियल इनोकुलेंट वगैरह अप्लाई करते हैं, ठीक है, मीन्स बायो फर्टिलाइजर्स। फिर F Y M, F Y M पता है होगा, फार्म यार्ड मैन्योर, जिसको नहीं पता है मैं आने वाले जो लेक्चर हैं उनमें कवर करूँगा। Crop waste, residues, sewage sludge, वैसे तो ये ना ट्रीटेड वाला जो है वो यूज़ करते हैं, जो एस टी पी होता है ना, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स, उनके थ्रू जो निकलता है सीवेज स्लज वो यूज़ कर देते हैं, ठीक है। ये इंडस्ट्रियल वेस्ट, ये सब ट्रीटमेंट वाला होता है, वो अप्लाई करने से क्या होता है ना कि जो न्यूट्रिएंट होते हैं उनका कंसंट्रेशन लेवल बढ़ता है, ठीक। फिर मिनरल फर्टिलाइज़र्स, जो फर्टिलाइज़र हैं, urea, S S P, M O P, ठीक है, ये सब अप्लाई करते हैं। तो ये हमारा क्या है ना ऑप्टिमम लेवल पे मेंटेन रहता है। इसका कॉन्सेप्ट क्या है, what is the concept behind integrated nutrient management? Improvement and maintenance of soil fertility and soil productivity, regulated nutrient supply for optimum crop growth and higher productivity. But in case of only, uh, when we apply only fertilizers, there may be many side effects, like in, uh, Punjab you can see, uh, groundwater contamination, groundwater, uh, depletion, soil salinity, there are various factors. Okay, फिर zero adverse impact on agro ecosystem, means fertilizer केवल अप्लाई करने पे क्या हो रहा है कि एग्रो इकोसिस्टम हमारा डिस्टर्ब हो रहा है, प्रे प्रेडेटर हो रहा हो जो हैं उनको उनका जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो रहा है। बट यहाँ पे क्या है ना, एग्रो इकोसिस्टम मेंटेन हो रहा है। Balanced fertilizer, fertilization of organic manures, inorganic fertilizer and bioinoculants. This is the concept behind I N M. Now I hope I can guess you are getting the right things, what is I N M and what is, uh, the concept of this. Concept क्या है ये सब मैंने डिस्कस कर दिया। अगर आपको डाउट हो तो फिर से आप बताइएगा। वैसे कि मैंने बिल्कुल इजी वे में समझाने की कोशिश करी है आपको। तो एडवांटेजेस क्या हैं भाई, अगर I N M आया है तो उसके एडवांटेजेस भी होंगे, और UPSC पूछेगा ही, जाहिर है एडवांटेज क्या है इसके। तो पहली बात तो सॉइल हेल्थ, सॉइल हेल्थ के अपनी हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, सॉइल हेल्थ क्या होती है एक्चुअली। चलिए शॉर्ट में बता देता हूँ। फिजिकल, केमिकल, ठीक है, plus chemical and biological. Biological properties जब तीनों एक साथ मिलती हैं ना, और तीनों एक साथ कंबाइन होती हैं, और तीनों की प्रॉपर्टी, तीनों टाइप की प्रॉपर्टीज़ को हम असेस करते हैं, तो फिर क्या बनता है, सॉइल हेल्थ। अगर तीनों ठीक है ना तो फिर मतलब बोलते हैं कि soil health is good. So first concept क्या है, सॉइल हेल्थ इंप्रूवमेंट, ठीक है।
फिर soil physical properties, chemical properties वगैरह सब मेंटेन होती हैं, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ती है, ड्रेनेज कैपेसिटी बढ़ती है। ये सब आप कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिएगा, मैं बता तो दे रहा हूँ फिलहाल, और आप इनको बिल्कुल रट लीजिएगा, क्योंकि यही सारे कॉन्सेप्ट जो आप डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर देंगे ना, तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि आपका मार्क्स कोई काट नहीं सकता। और यही आपको कॉपी पेस्ट करना ही है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना। It leads to the improvement in the organic matter content, ठीक है। एक्चुअली जब बायो फर्टिलाइज़र वगैरह और एफ I am apply करेंगे तो ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट इंक्रीज होगा, सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, बेटर यील्ड। एक्चुअली फर्टिलाइज़र केवल देने पे क्या हो रहा था, हिडन हंगर। हिडन हंगर एक अलग कॉन्सेप्ट है, वो बाद में हम लोग देखेंगे। ये आप मेरे बी एस सी agriculture वाले बैच में देख सकते हैं, मैं जल्दी बी एस सी agriculture का कुछ बैच लाऊंगे, लाऊंगा, ठीक है। फिर environmental बेनिफिट्स, इसका मतलब क्या है, इकोलॉजिकल बेनिफिट रहते हैं, इकोसिस्टम मेंटेन रहता है, optimum utilization of farm waste. अगर आप फार्म वेस्ट है आप अप्लाई नहीं करेंगे कहीं, कहीं ना कहीं आपको डंप करना पड़ेगा, यूटिलाइजेशन नहीं होगा। अगर आप यहाँ पे फील्ड में अप्लाई कर दे रहे हैं तो क्या हो रहा, आपका यूटिलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। फिर कॉस्ट रिडक्शन, इनपुट कॉस्ट क्या है, input cost, what is input cost, मतलब जो चीज़ हम खरीदते हैं, फार्म, फार्मर क्या है ना, जब क्रॉप कल्टीवेट करने के लिए क्या करता है, खरीदता है जो भी आइटम, क्या, सीड, फर्टिलाइज़र, ठीक है, एंड हर्बिसाइड, केमिकल, ठीक है, ये सब क्या है, कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन या इनपुट कॉस्ट आती है, इसको ये बोलते हैं। तो जो कॉस्ट रिडक्शन हो जाता है वो कम हो जाता है। फिर जुडिशियस यूज़, मतलब वाइजली फर्टिलाइज़र का यूज़ हो जाता है, ठीक है। और हमारा ये रहा बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर आपको इकोनॉमिक टर्म से आएंगे ना कुछ तो आप आराम से बता सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे क्या है, ये तो आराम से आप फार्मर लेवल बता देंगे, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट या ओवरऑल बताएंगे तो उसमें से current account deficit, fertiliser requirement, जो फर्टिलाइज़र इंपोर्ट है ना, वो सब कम हो जाता है। ये सारी चीज़ें आप बता सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने बिल्कुल इजी वे में सारी चीज़ें बताने की कोशिश करी है, आप आराम से रट लीजिए, ठीक है। और यही आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। अब कंस्ट्रेंट्स क्या हैं भाई, अगर इतना अच्छा कॉन्सेप्ट है तो पूरे इंडिया में अप्लाई कर देना चाहिए, पूरे वर्ल्ड में अप्लाई कर देना चाहिए। हाँ हो जाएगा, अप्लाई करते हैं लोग, ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, कंस्ट्रेंट होंगे, जिसकी वजह से अभी तक अडॉप्ट सब जगह नहीं किया जा सका या लोग धीरे धीरे कर रहे हैं। तो पहली बात तो नॉलेज, एक्चुअली क्या है ना, agriculture में बहुत सारे कॉन्सेप्ट डेवलप हो चुके हैं, थ्योरीज में सब कुछ सिमट के रह गए हैं, बट फील्ड लेवल पे आते नहीं हैं। प्रॉब्लम क्या है ना, उसका प्रमोशन नहीं होता, अवेयरनेस, ठीक है, अवेयरनेस इशू है, ठीक। तो एक तो अवेयरनेस वाला इशू हो गया, ठीक है, लैक ऑफ नॉलेज।
सेकंड क्या है, फंडिंग। अब शुरुआत में क्या है ना, बायो फर्टिलाइज़र वगैरह परचेज करने के लिए फंडिंग चाहिए, तो क्रेडिट फैसिलिटी उसमें उसमें से इशू रहता है, ठीक। तो इनसफिशिएंट फंड जिसकी वजह से ना ये अडॉप्ट करने में लोग हिचकिचाते हैं जो फार्मर्स हैं। लैंड डिग्रेडेशन, अच्छा अब लैंड डिग्रेडेशन का इशू क्या है, लैंड फ्रेगमेंटेशन अगर आपने पढ़ा होगा इकोनॉमी में, ठीक है, तो आप ये भी जानते हो कि बड़ा लैंड होगा, ठीक है, जो बड़ी फील्ड होगी ना उसमें से जो कल्टीवेशन वाला प्रोसेस करने में बहुत आसानी रहेगी। लेकिन आजकल क्या हो रहा है ना कि मान लीजिए ये पर्सन है, ठीक है, उसके दो बेटे हो गए, तो लैंड फ्रेगमेंट हो गई, तो ये आधी हो गई, ये आधी हो गई, इसमें से जो agriculture और ऑपरेशन करने में ना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, उतने अच्छे से कर नहीं पाता, ठीक है, तो ये इशू हो जाते हैं। तो लैंड डिग्रेडेशन वाला <clears throat> ये हो गया। फिर मानसून वैगरीज, एक्चुअली बायो फर्टिलाइज़र्स वगैरह जो है ना, ये क्या होते हैं, वाटर अवेलेबिलिटी या मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए, तब वो बहुत अच्छे से वर्क कर पाते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा ना कि वो वर्क नहीं करेंगे, हो सकता है क्रॉप को ही नुकसान हो जाए। तो फिर मानसून वैगरीज ये चीज़ हमारी कंप्लीट हो गई। फिर क्या हो गया, लिमिटेशन ऑफ स्मॉल होल्डिंग्स, वो मैंने बताया ही एक तरह से कॉन्सेप्ट क्या है ना, स्मॉल फार्मर्स इनको अडॉप्ट करने में हिचकिचाता है, कोई ना कोई इशू रहता है, फ्रेगमेंटेड लैंड रहती है। एक्चुअली लैंड डिग्रेडेशन का, सॉरी यहाँ पे मैंने आपको गलत बता दिया, यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट हो जाएगा। लैंड डिग्रेडेशन का मतलब सीरियस जो इरोजन अफेक्टेड सॉइल रहती है वहाँ पे अप्लाई करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है, और इंटेंसिव मोनोकल्चर होता है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। फिर बायो फर्टिलाइज़र, इनकी एक तो अवेलेबिलिटी नहीं रहती हर जगह पे, फार्मर लेवल पे अवेलेबिलिटी नहीं रहती, सिटी एरियाज में मिल जाए तो मिल जाए, बाकी हर जगह अवेलेबल नहीं है। तो फिर यहाँ पे भी एक बिजनेस पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बिजनेस पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। तो आप कोई अगर बिजनेस करना चाह रहे हो, प्लान भी आपका हो, तो आप ये भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे यंग लोग आ रहे हैं, इंटर्नशिप इंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं, ठीक है। तो लिमिटेशन यही है कि use of bio fertilizer is a crop and location specific, low shelf life of the micro organism, need to need for careful handling. तो ये सारी चीज़ें रह गई जिसकी वजह से ना एडॉप्शन में काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रेंट हैं। और कंक्लूज़न, कंक्लूज़न में आप बढ़िया अच्छे से चिकनी चुपड़ी बातें करेंगे। I N M का सस्टेनेबल वे है agriculture का, जिसको हमें प्रमोट करना चाहिए, जिससे क्रॉप productivity बढ़ती है, सॉइल वाटर और बायोलॉजिकल रिस्टोरेशन होता है, और हमें अवेयरनेस फैलानी चाहिए एक्सटेंशन सर्विसेज के थ्रू। क्लियर। तो सॉइल हेल्थ में होगा, सॉइल हेल्थ इंप्रूव होगी। तो ये हमारे थोड़ा कॉन्सेप्ट रहा जो I N M का रहा।
सो आई होप ये आपको कॉन्सेप्ट सारे के सारे क्लियर होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this lecture.